नमस्कार दोफ्त हों, मैं आज आप से बहुत ही इंपॉर्टेंट मेंटर पर बात करने जा रहा हूं, अभी हम लोग लागडाउन फेस थ्री के उसमें आ गये हैं, और फेस थ्री भी कब तक चलेगा उसके बाद, और हमको कब तक लागडाउन में रहना पड़ेगा, कोरोना क बीमारी से डर कर मुझे पता नहीं है, लेकिन कोरोना के अलावा भी अन्य बीमारियां हैं, जिस पर भी बात करना जरूरी है, तो मैं आपके लिए लेकर कहा हूं, आनलाइन होमियोपेथिक चिकिस्सा, कई सारे मरीज मुझे बात कर रहे थे, लगातार फोन आते रहते हैं, लोग मेल करते रहते हैं, लोग यूट्यूब पर भी लिखते रहते हैं, उनको कैसे आनलाइन टीट्मेंट हम अवेलेबल करा हैं, उसके लिए मैं भी चिंतित था, चुकि अभी बाइपोस्ट होमियोपेथिक दवाई जा नहीं पा रही थी, लेकिन अब जाने लग गई है तो मैं देश के विफिन हिश्व में होमियोपेथिक दवाई कैसे यहां से भेची जा सके उसके लिए पूरा प्रयास करा हूँ, आप लोगों को किवल छोटा सा कारे करना है, आपकी जो भी बीमारी हुई है, यह बीमारी आपको कब हुई, कब तक आप बिल्कुल स्वास्त है, कब से पहली बार, सबसे पहली बार आपको क्या परिशानी हुई, क्या भीमारी हुई, वो पूरा डीटेल लिख करके आपको या तो मेल करना है, या वाट्षब करना है, बेहतर होगा कि आप हमें मेल पर पूरा डीटेल भेज़े, मेल में आप लिखे, आपका नाम, पूरा डीटेल चाहिए, आपके चेहरे का एक फोटोग्राफ चाहिए, संभव हो सके तो एक छोटा सा मोबाइल में वीडियो बना करके भी मुझे भेज़ें, ताकि मैं सारी चीजों को समझ सकूँ, मुझे सारे इंवेस्टिकेशन रिपोर्ट चाहिए, अभी तक बीमारी से होने से ले करके, आज तक की सभी इंवेस्टिकेशन रिपोर्ट चाहिए, बीमारी होने से ले करके, जिन जिन डाक्टर्स को दिखाए, उन सभी डाक्टर्स के प्रस्किप्शन चाहिए, तो कि ताकि मैं बीमारी के बारे में पूरी तरह से समझ सकूँ, आपके बीमारी के स समाश सकूं उसके आधार पर दवाईयों के डोस का नेधारम होता है दवाईयों का चैन हो सकता है प्रापर तरीके से तो इस तरीके से क्या होगा कि हम आपको आज बात करते हैं कि बदले हुए परिमेश में हमको बदलना चाहिए और डॉक्टर्स को भी चिकिस्टरों को भी टेली मेडिसीन की सलाह देते हैं तो दोस्तों आपकी परिशानी को समझते हुए मैंने भी आनलाइन चिकिस्टा देने का निश्चय किया है जब तक lockdown चलता रहेगा या जब तक पूरी तरह से साधन उपलब नहीं हो जाता है आप लोगों को इन दोर आने के लिए तक हम आपको आपके घर के address पर या आपके पते पर हुमेपतिक दवाई यहां से पहुचाने कोशिश करेंगे आपको करना सिर्फ इतना है कि आपकी पूरी बीमारी जो भी परिशानी है एकदम clear cut लिखे हिंदी आती हिंदी में लिखे इंगलिस आती हैं इंगलिस में लिखे एकदम सबस लिखे उसके साथ सारी investigation report पहले के doctors के सारे prescription भेज़िए और आज तक के जो भी इलाज दिया है उ करेंगे कोशिश करेंगे कि आपको के speedpost से या courier से या फिर जो भी पार्सल बेवस्था होगी उससे दवाई भेजेंगे आप इसी तरीके से हमारा YouTube चनल देखते रहिए इसको सब्सक्राइब करते रहिए और जिन लोगों को हमारी जरूत है वहां तक इसको पहुचाते रह हुचाते रहिए